हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि मुर्गी जो है सब पलट के मर गई है और आजकल हर पोल्ट्री फार्म में ये समस्या आम हो गया है। तो आइए is video के माध्यम से आप जानिए कि इस प्रकार का समस्या आखिर होता क्यों है और होता है तो इसको रोका किस प्रकार से जाए। मैं यूसुफ poultry farming से या फार्मिंग से जुड़ी तमाम तरह की जानकारी आप लोगों को समय समय पर देता रहता हूं। इसलिए अगर आप पहली बार हमारे चैनल में आए हैं, Johar Poultry यूट्यूब चैनल में आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल का बेल बटन को ऑन कर दीजिए। तो चलिए जानते हैं कि इस प्रकार का समस्या को, जो कि Bina Dana पानी खाए मुर्गी पलट के मर जाती है, उसको किस प्रकार से रोका जाए और कैसे दूर किया जाए। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि ये जो बीमारी है या ये जो समस्या है, ये समस्या होता क्यों है। आजकल जो हम लोग के पास जो आ रहा है को फोर हंड्रेड थर्टी ग्रुप का जो चूजा आ रहा है और हम लोग जो हाई प्रोटीन फीड खिला रहे हैं, ये इसका सबसे बड़ा कारण है। अब समस्या ये है कि ना तो हम लोग चूजा का ब्रीड चेंज कर सकते हैं, ना फीड चेंज कर सकते हैं। तो इस प्रकार का समस्या को दूर करने का सबसे सटीक उपाय है। और देख लीजिए कि आजकल जो मुर्गी आई है वो दो, दो केजी का मुर्गी लगभग एक महीना में तैयार हो जाता है। मतलब जितना फास्ट से फास्ट ग्रोथ हो, ये हम लोगों ने कोशिश किया, लेकिन ये हम लोगों ने नहीं देखा कि ये जो फास्ट ग्रोथ है यही इसका सबसे प्रमुख कारण है मरने का, जो पलट के मरती है। और इसके लिए सबसे आसान उपाय है कि जो हम लोग का जो मुर्गी मरती है, जो बड़ा बड़ा, अब आप गौर कीजिएगा कि जब भी आपका मुर्गी मरेगी या लगभग हर फार्म में ये समस्या है, ये समस्या होता है कि जो बड़ा बड़ा हेल्दी हेल्दी बर्ड है वो मरती है और जा कर के आप चेक करें तो उसका पेट में एक भी दाना नज़र नहीं आएगा, पूरा पेट खाली होगा। तो इसका होने का कारण ये है कि आजकल जो हाई ग्रोथ हो गया है और जो हाई प्रोटीन फीड खिला रहे हैं उसमें मुर्गियों का जो है मेटाबॉलिज्म हाई बना रहता है। और सबसे बड़ा चीज़ है कि जितना भी मुर्गी खा रही है और उसका खाने का जितना वेस्ट हो, या तो मल के द्वारा बाहर आता है या यूरिन के द्वारा बाहर आता है। तो जो आप अगर उसको पोस्टमार्टम करके देखेंगे तो उसका किडनी में हल्का सूजन नज़र आएगा और मुर्गी का जो है सो मेटाबॉलिज्म पूरा हाई बना रहता है। ये तो खैर आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं। तो इसका सबसे सटीक उपाय है कि जब भी आप मुर्गी को दाना पानी देने जाएं तो उसके लिए है कि फार्म में भगदड़ ना मचाए और कोशिश ये करें कि मुर्गी का जो है सो एवरेज वजन जाए, तो इस प्रकार का समस्या कम से कम होगा। ये मैं अपने अनुभव के आधार पर आप लोगों को बता रहा हूँ कि मुर्गी को जैसे हम लोग सोचते हैं कि जितना जल्दी से जल्दी ये जितना फास्ट ग्रोथ हो वो हमारे लिए बेहतर है, लेकिन आगे चल करके जो होता है वो दो चार दो चार दो चार करके जो है सो मुर्गी पलट पलट के मरने लगती है। तो उसके लिए सबसे आसान उपाय है कि आप जो है सो मुर्गी को एवरेज वजन में जाने दें। जैसे कोशिश ना करें कि जितना जल्दी से जल्दी हो मेरा मुर्गी तैयार हो और हम जितना जल्दी बेचें, तो उसको जो है सो उसको जो लिमिट है उसी के आधार पे बढ़ने दे। और अगर इस प्रकार अगर होने लगे तो फीडिंग थोड़ा कर दे और कम कर दे और उसका ग्रोथ हल्का कोशिश करे कि स्लो हो जाए। ये एक उपाय हो गया। और दूसरा उपाय है कि अगर इस प्रकार का समस्या अगर आपके फार्म में दिख रहा है, जैसे कंटिन्यू फार्म में दिखता है, तो उसका सबसे सटीक उपाय है कि एक टाइम के लिए कोई भी एक किडनी का दवा ले लगा दे, तो ये इस प्रकार का समस्या को होने में कमी देखा गया है। और दूसरा, जैसे आजकल जो अगर दो चार के जगह में बहुत सारी अगर मुर्गियां मर रही तो उसका एक कारण ये भी हो सकता है कि फार्म में गैस बन रहा, तो उसके कारण भी ये समस्या होता है। तो अगर आप जैसे कि कोई भी फार्म में फार्मर उसका खुद डॉक्टर होता है और खुद एक फार्मर को जैसे अगर आप एक एक समस्या के लिए अगर आप डॉक्टर के पास जाएंगे या दूसरे सलाह, आप खुद फार्म में अंदाज लगाए कि आखिर इस प्रकार का समस्या हो क्यों रहा है। इस प्रकार का समस्या होने का बहुत सारा कारण है, जिसमें एक गैस भी हो सकता है, टॉक्सिसिटी भी हो सकता है, किडनी का भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप अपने स्तर पर इसको दूर करने का कोशिश करें। और सबसे आसान उपाय है कि सुबह का दो घंटा का पानी में, जो मैं पिछले बार एक वीडियो बनाया हूँ उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चीनी का उपयोग करें। इससे होगा कि आपका बर्ड में पानी का स्तर अगर बेहतर से बेहतर बना रहे तो ये समस्या एकदम ना के बराबर होगा। और दूसरा और एक कारण हो सकता है कि आपका फार्म में अगर अगल-बगल में कुत्ता बिल्ली या फार्म को डराने का अगर कोई कोशिश कर रहा है या अचानक उन लोग को डर का माहौल बने तो ये समस्या होता है। हाँ दोस्तों, अगर इन सब उपायों के बाद भी अगर आपका समस्या दूर ना हो रहा तो उसका तो खैर पहले भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, कॉपर सल्फेट और विनेगर का घोल, वो पानी अगर आप दो घंटा तीन घंटा के लिए अगर फार्म में लगाएंगे तो इस प्रकार का समस्या में कंट्रोल होने में बहुत हद तक कारगर होता है। ये मैं अपने अनुभव के आधार पे बता रहा हूँ कि ये समस्या अगर पहले जो मैं आप लोगों को बताया हूँ अगर उससे अगर दूर ना हो तो ये उपाय अगर आप करेंगे तो इस प्रकार का समस्या बहुत हद तक कंट्रोल होता है और होता देखा गया है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी प्रकार का वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो खैर आप ज़रूर कर लें और किसी प्रकार का फार्मिंग से जुड़ी अगर वीडियो आप देखना चाहते हैं या बनवाना चाहते हैं या जानकारी चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए समस्या के साथ।